Kishan bhaiyon नमस्कार, मैं पुनीत सिसोदिया। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक बहुत ही अच्छे बेहतरीन फंजीसाइड के बारे में बताने वाले हैं, जो आता है folicur के नाम से बायर कंपनी का। तो आज की इस वीडियो में हम folicur fungicide के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं कि इसके अंदर कौन सा technical होता है, कौन कौन सी फसलों पर कौन कौन सी रोगों के खिलाफ इसका स्प्रे हम कर सकते हैं, इसकी डोज क्या है, रेन फास्टनेस रेट क्या है, इसकी रेसिडुअल एक्टिविटी क्या है। तो इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और हम अपने चैनल पर जो भी वीडियोज़ डालते हैं वो आपके लिए यूजफुल होती हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ भी सकते हैं। तो चलिए जानते हैं folicur fungicide के बारे में डिटेल में। folicur fungicide के अंदर जो technical होता है वो होता है tebuconazole 25.9% ec फॉर्म में आता है, यानी कि जो folicur fungicide है वो हमें लिक्विड फॉर्म में देखने को मिलता है। देखिए, folicur fungicide एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंजीसाइड है और ये बहुत सारी रोगों को कंट्रोल करता है, बहुत सारी फंगस को ख़त्म करने का काम करता है। ये एक सिस्टमिक फंजीसाइड होता है, यानी कि जब हम इसका स्प्रे अपनी फसलों पर करते हैं तो पत्तियों के माध्यम से एब्जॉर्ब होकर प्लांट के प्रत्येक पार्ट तक ये स्प्रेड हो जाता है, जिससे प्लांट के अंदर, पौधे के अंदर जो फंगस है हानिकारक कहीं भी हो उसको ये कंट्रोल करने का काम करता है। folicur fungicide के अंदर protective, curative and eradicative action होता है। प्रोटेक्टिव मतलब जब हम इसका स्प्रे, यदि हमारी फसलों में रोग नहीं है और रोग आने से पहले ही हम इसका स्प्रे ले लेते हैं तो ये हमारी फसलों को प्रोटेक्ट करता है, यानी कि रोगों को नहीं आने देता है। तो जो folicur fungicide है इसका स्प्रे आप अपनी फसलों पर प्रिवेंटिव में भी ले सकते हैं, प्रिवेंटिव में भी अच्छा रिजल्ट हमें देता है। उसके साथ साथ इसके अंदर क्यूरेटिव एक्शन होता है। क्यूरेटिव मतलब यदि हमारी फसलों में रोग है तब हम इसका स्प्रे करते हैं तो उसको क्योर करने का, ठीक करने का भी ये काम करता है। और इसके अंदर इरेडिकेटिव एक्शन भी होता है। इरेडिकेटिव मतलब जो रोग है, डिजीज है, उसको ये जड़ से ख़त्म करने का काम करता है। तो इस तरीके से ये हमारी फसलों पर काम करता है। देखिए, जब हम इसका folicur fungicide का स्प्रे अपनी फसलों पर देते हैं तो फसलों पर हमें फाइटोटॉनिक इफेक्ट देखने को मिलता है, यानी कि इसके स्प्रे के बाद जो हमारी फसलें हैं वो हमें हरी भरी देखने को मिलती हैं। उसके साथ साथ जो हमारे प्रोडक्शन की क्वालिटी है ये उसको भी इम्प्रूव करता है हमारी फसलों में। देखिए, जो यदि हम इसके मोड ऑफ एक्शन की बात करें कि ये फंगस पर कैसे काम करता है, तो जो हानिकारक फंगस होती है ये उसकी सेल वॉल में इंटरफेयर करता है, यानी कि फंगस की सेल वॉल को नहीं बनने देता है, जिससे जो हानिकारक फंगस की ग्रोथ है वो रुक जाती है। यदि हम रोगों की बात करें तो देखिए, जो folicur fungicide है ये राइस में जो हमारा ब्लास्ट डिजीज आता है उस पर बहुत ही अच्छे से काम करता है। शीथ ब्लाइट डिजीज जो धान में ही देखने को मिलता है उस पर ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। उसके साथ साथ पाउडरी मिल्ड्यू की समस्या आपकी किसी भी फसल पर है तो पाउडरी मिल्ड्यू को ये बेहद ही इफेक्टिव तरीके से कंट्रोल करता है। उसके साथ साथ रस्ट डिजीज, रस्ट या आपको येलो रस्ट हो, वाइट रस्ट हो, किसी भी तरीके का रस्ट डिजीज है, रस्ट को बहुत ही अच्छे ढंग से कंट्रोल करता है। तो पाउडरी मिल्ड्यू एंड रस्ट का यदि हम इसको स्पेशलिस्ट कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि ये बहुत ही इफेक्टिव ढंग से ढंग से और 100% कंट्रोल देता है पाउडरी मिल्ड्यू और रस्ट रोग के खिलाफ। उसके साथ साथ फ्रूट रॉट की समस्या यदि आपकी फसलों में तो फ्रूट रॉट डिजीज को भी कंट्रोल करता है। मूंगफली की फसल में, ग्राउंड नट की फसल में हमें जो टिक्का डिजीज देखने को मिलता है तो उसके लिए भी हम इसका स्प्रे दे, देते हैं तो उसको भी अच्छे ढंग से कंट्रोल करता है। हमारी प्याज की फसल में जो पर्पल ब्लॉच डिजीज हमें देखने को मिलता है तो उसको भी कंट्रोल करता है। एंथ्रेक्नोज, जिन फसलों में एंथ्रेक्नोज की समस्या है, ये रोग आता है तो उसको भी कंट्रोल करने का काम करता है। रिंग स्पॉट डिजीज को भी कंट्रोल करता है। तो इन सभी रोगों पर ये अच्छा काम करता है, लेकिन पाउडरी मिल्ड्यू और रस्ट पे ये बहुत ही अच्छे ढंग से काम करता है। यदि हम इसकी डोज की बात करें तो इसको एक एम एल पर लीटर पानी में मिलाकर हमें अपनी फसलों पर स्प्रे करना होता है। देखिए, इसका स्प्रे हम किसी भी फसल पर कर सकते हैं, चाहे वो सीरियल क्रॉप है जैसे गेहूं, मक्का, धान, तो इन सभी फसलों पर हम इसका स्प्रे ले सकते हैं। या हमारी जो हमारी सब्जी वर्गीय फसलें हैं जैसे मिर्च, टमाटर, बैंगन, प्याज, तो या और भी कोई भी सब्जी वर्गीय फसलें हैं, गोभी, फूल गोभी, तो इन पर भी हम इसका स्प्रे ले सकते हैं। उस किसी भी सब्जी वर्गीय फसल पर हम इसका स्प्रे कर सकते हैं, जो भी मैंने रोग बताए यदि उन रोगों की समस्या है तो। उसके साथ साथ जो हमारे फलों वाले पौधे हैं तो उन पर भी हम इसका स्प्रे ले सकते हैं। तो किसी भी फसल पर जो रोग हैं, ये जो मैंने आपको बताया, यदि ये रोग हैं तो उसके खिलाफ आप इसका स्प्रे किसी भी फसल पर ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यदि हम इसके रेन फास्टनेस की बात करें, रेन फास्टनेस रेट की बात करें, तो स्प्रे के बाद दो से ढाई घंटे तक बारिश नहीं होनी चाहिए। तो इसका जो रेन फास्टनेस रेट होता है वो दो से ढाई घंटे का होता है। यदि हम इसके रेसिडुअल एक्टिविटी की बात करें तो देखिए स्प्रे के बाद इसका जो असर है हमारी फसलों पर आठ से दस दिनों तक देखने को मिलता है और वो भी डिपेंड करता है कि टेम्परेचर कितना है। नॉर्मल टेम्परेचर है तो आठ से दस दिनों तक देखने को मिलता है। यदि टेम्परेचर ज़्यादा हाई होता है, फोर्टी से ऊपर होता है, तो आप जानते हैं कोई भी इंसेक्टिसाइड हो, कोई भी फंजीसाइड हो, तो उसके जो रिजल्ट हैं, जो रेसिडुअल एक्टिविटी है वो कम हो जाती है, यानी कि हमें कम समय तक ही उसका जो असर है अपनी फसलों पर देखने को मिलता है। तो किसान भाइयों, यही थी आज की जानकारी folicur fungicide के बारे में। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अन्य फार्मर के साथ इसे शेयर जरूर करें ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंच सके। मिलता हूं आपको एक और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।